हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू क्रेजी जी के ट्रिक दोस्तो आज की वीडियो लेक्चर में हम फिजिकल जोगराफी का एक बहुत ही महातुपूर टॉपिक मरुस्थली करने या फिर डिजर्टिफिकेशन को बहुत ही डिटेल में डिसकस करने दोस्तो आज का जो यह हमारा टॉपिक इंपोर्टेंट होने वाला है ठीक है तो आज के टॉपिक को आप अंधर तक जरूर देखिएगा चलिए हम सीदे को टॉपिक को स्टार्ट करते हैं तो देकि सबसे पहले हम मरुस्थल या फिर डैजर्ट की डैफिनिशन को समझ लेता है कि आखिर मरुस्थल होते क्या है या फिर इनका विकास कहां पर होता है ये कहां पर बनते हैं तो देकि प्रत्वी पर इस्थित वाहे छेतर जहां पर 25 सेंटी मीटर से कम वार्षिक वर्षा होती है वहां पर मरुस्थलों का विकास होता है या फिर डैजर्ट का विकास होता है या फिर उनका फॉर्म लगने रखना है वर्शाम ठीक है। इसके अलाबा मरस्तो다 के प्रकार देख लेते हैं कि कितने type की यह मरस्थल होते है। एक होते हैं बच्चो उपोष्ण कटिवंधी मरुस्थल, सब ट्रॉपिकल डेजर्ट, एक होते हैं सीत मरुस्थल या फिर कोल्ड डेजर्ट या फिर थंडे मरुस्थल, एक होते हैं तटीय रेगिस्तान या फिर मरुस्थल या फिर कोस्टल डेजर्ट, एक होते हैं दुरू आता है व्रश्टी छाय चेतर वाले मरुस्थल भी बताता है तो वो सब भी इनी के अंतरकत आ जाएंगे तो मुख्यत ये चार प्रकार के मरुस्थल आपको याद रखना है ठीक है अब ये क्या होते हैं अभी हम यहाँ पर एक एक करके डेटेल में हाँ पर डिस्कस करेंगे जैसे अपोर्शन कटीवंधी के अंतरकत मैग्जिमम जो गर्म मरुस्थल होते हैं वो आ जाते हैं 35-45 डिगरी के आसपास के जो मरुस्थल है इसके लाभा सीथ मरुस्थल में जितने ठंडे मरुस्थल आ है गोवी मरुस्थल हो गया ये सब ही आ जाएंगे इसके अंतरकत तटीय मरुस्थल के अन्तरक्त अाटाइकामा आ जाएगा है नामिद आ जाएगा तो यह तटीय mरुस्थल मतलब जो समुद्र के किनारी स्थेत है वो आ जाएगे धृ deport मरुस्थल के अंतरक्त इनके अंतरकती सारे मरुस्थल आपके कवर हो जाएंगे बहुत अच्छे से ठीक है इसके लावे यह आप एरिया के अकॉर्डिंग देखेंगे सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है तो आपको याद रखना है अंटार्किट का विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है अब कॉस्तान वगेरा सब्द जब आप सुनते हैं तो आपके दिमाग में एक इमेज बनती है कि रेथ ही रेथ है पानी विलकुल नहीं है गर्मी बहुत जादा है तो ऐसा नहीं है जो डेजर्ट होते हैं बच्चों ये गर्म भी होते हैं और ठंडे भी होते है तो जैसे अ अंटार्किटिक और आर्किटिक हैं ये भी एक प्रकार की मरुस्थल ही है थंडे मरुस्थल है या फिर आप बोलें धुवी ये मरुस्थल है तो आपको याद रखना है विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है तो अंटार्किटिक दक्षन में आप देखेंगे से बड़ा मरुस्थल है यदि option में antarctic architect है तो आप इनको choose करेंगे यदि यह दोना option में नहीं है और सहारा option में तो फिर आप इसको choose कर सकते हैं क्योंकि सबसे गरम सबसे बड़ा गरम या फिर hot desert जो है वो सहारा और overall में आप सबसे बड़ा देखेंगे तो antarctic desert सबसे बड़ा है ठीक है चलिए आगे और हम detail में पढ़ेंगे तो आपको और चीज़ें अच्छे से clear होंगी अब देखिए मरुस्थल की कुछ विशिष्टाएं भी होती हैं उनको भी हम मरुस्थल होंगे यहां पर temperature बहुत अधिक होता है और जो ठंडे मरुस्थल होते हैं यहां पर बहुत काम होता है ठीक है तो यह ठंडे और गरम के दूसरा बदल जाएंगे चीज़ें ठीक है इसके अलाबा मरुस्थल की जो वनस्पति होती है उसको मरुद भी दी या फिर जीरो फाइट कहा जाता है यह बहुत important है यहां से कई वार exam में भी question आता है कि जो मरुस्थलों में वर्रस्पतियां पाए जाती है उनको क्या कहा जाता है तो उनको zero fight zero fight कहा जाता है या फिर हिंदी में इसके लिए बर्ड है वच्चो मरुद भी दी या दोनों याद रखना है maximum आपको zero fight याद रखना है कि यहां से एक्जाम में question ज्यादा पूछा जाता है ठीक है तो ऐसे इस्थान जहां पर न्यूंतम वर्षा होती है बहुत कम वर्षा होती है पच्चेस सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा होती है वहा बहुत लंबी होंगी जैसे नाग फनी हो गया बवूल हो गया कैक्टस हो गया यह सारे ठीक है तो इनकी विशेश्था होती है कटीले ब्रक्ष होते हैं जड़े इनकी काफी गहराई तक जाती है पानी की तलाश में ब्रक्षों का जो छाल होता है काफी मोटा होता है कांटे वगएर बहुत ज़ादा पाएते हैं, तो इन वनस्पतियों की ये विशेश्ता होती है ये ये जो मरुस्थल होते हैं बच्चों, यहाँ की जो जलवायू होती है बहुत शुश्क होती है, शुश्क से मतलब कहीं नमी मिलेगी भी तो वो उसको खीच लेगी वो हवा ठीक है सुस्क वायू क्या होती है वायू में नमी की मातरा बहुत कम होती है नि Supreme यदि मालीजे कहीं थोड़ी बहुत नमी है भी तो ये सुस्क हवा उसको एबसॉर्ब कर लेगी ठीक है आंगे बात करते हैं इसके लब जो भी मरुस्थल होते हैं अभी हमने बात की कि पतली पतियां होती हैं पर जो भी वनस्पतियों का विकास होता है उसमें पतली पतली पतियां होती हैं नुकीली पतियां होती हैं कांटे दार व्रक्ष होते हैं मौटे च्छाल होते हैं तो ये इनकी विशेश्षषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषष कवक, शेवाल ये सारी वनस्पतिया थंडे मरुस्थल या फिर सीत मरुस्थल में पाई जाती हैं तो ये कुछ विशेष्टा हैं बच्चों मरुस्थलों की आपको याद रखना है तीक है आगे बात करेंगे चलिए अब हम थोड़ा मरुस्थलों का वितरन समझ लेते कि जो ह यहां पर कभी भी मरुस्थल आपको देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि हमने मरुस्थल की डेफिनिशन में समझा है कि जहां पर 25 cm से कम प्रेसिप्रिटेशन होता है 25 cm से कम वर्शा होती है वहां पर ही मरुस्थलों का विकास होता है और आपने पढ़ा होगा कि जो हमारा भूमद्य देखा वाला छेतर होता है बच्चो ठीक है भूमद्य डोल्डरम छेतर आप बोल सकते हैं 0 से 5 डिगरी के बीच में है यहां पर सरवादिक वर्शा होती है regular basis पर वर्शा होती है तो इस रीजन में सरवादिक वर्शा होती है इस कार्ण से इस रीजन में कभी भी आपको मरुस्थलों का विकास देखने को नहीं मिलेगा, यहाँ पर देखिए, एक map मैंने डाला है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, कोई वी मरुस्थल आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, जितने वी मरुस्थल ही होता है ठीक है ये पॉंइंट आपको याद रखना है यहां कभी में मरुस्थल नहीं पाए-जाएंगे क्योंकि यहां पर परयाप्त मात्रा में वर्शा होती है ठीक है चलो एक सरवादिक मरुस्थल आपको यहाँ पर developed दिखेंगे इस शेतर में सरवादिक मरुस्थल पाए जाते हैं इस शेतर में ठंडी हवाएं नीचे उतरती हैं और यह ठंडी हवाएं वर्शन नहीं करती इसी कारण से इन अक्छांसों में सरवादिक मरुस्थल देखने को मिलते हैं यह देखिए मैंने तीस से चालिस के अक्षांस बना हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं यह तीस से चालिस के अक्षांस हैं और तीस से चालिस यह दक्षण में हैं अब सरवादिक मरुस्थल बच्चो आपको यहाँ पर ही देखने को मिलेगा जैसे देखिए यहाँ पर पूरी desert है पूरा है ना यहाँ पर आप देखे लिए थार भी इसके आसपास है सहारा यहाँ पर है तो maximum मरुस्थलों का विकास आपको 30 से 40 डिगरी के आसपास ही देखने को मिलेगा अब आपके कि विशुवत रिखा में सालवा temperature अधिक होता है यहाँ से पवने ऊपर उठती है छोब सीमा तक जाती है फिर वहाँ से नीचे उतरती है और नीचे कहाँ पर उतरती है इस पकार से आप समझे यहाँ से पवने ऊपर उठेंगी और यहाँ पर 30 से 40 डिगरी में दौनों गुला उठेंगी ऊपर जाकर के वो ठंडी होंगी ठंडी होती है पर वर्षा करती है और कुछ हवाई कहां क्या होता है तीस से 40 डिगरी में मुडती है छोब सीमा पर जाकर के छोब मंडल की जो उपरी सीमा होती है और यहाँ पर जाकर के यह 30 से 40 डिगरी में नीचे उतरती है और कारण है कि यहां पर अधिक तर मरुस्थलों का विकास पाया जाता है मैगजिन मरुस्थल देखेंगे आपको इन्हे अक्छांसों में देखने को मिलेंगे यदि और कहीं पर मरुस्थल पाया जा रहा है तो उसका कोई पाया रीजन हो सकता है कि उस भगौलिक छेत्रफल की खतम हो जाती है तो उनके कुछ अन्य रीजन भी हो सकते हैं लेकिन आप देखेंगे तीस से चालिस में आपको मैग्जिमम डेजर्ट देखने को मिलते हैं ठीक तो एक पॉइंट यह याद रखना है इसके लाबा अधिकतम मरुस्थलों का विकास बच्चों महादीपों के पश्चिमी किनारे पर होता है वेस्टन साइड में आप देखेंगे यहां पर आप पैले मैप में देख लिजए यहां पर आप देखेंगे आटा कामा हो गया पेंटागॉनिया हो गया यहां पर अमेरिकन डेजर्ट है त्सारे यह पश्चिम की ओर है सहारा का विकास भी 25 पश्चिम से ही हुआ है Australian desert देखेंगे आपको पश्चिम में देखने को मिलेगा थार तो maximum desert पश्चिम की और ही developed होते हैं या वनते हैं उनके पीछे भी एक reason है पहला reason तो एक ये हो गया मैंने आपको बता दिया 30-40 वाला यहां ठंडी हवाएं उतरती हैं दूसरा reason क्या है कि यहां पर जो बच्चो ब्यापारिक हवाएं चलती हैं आपको पता होगा आपने पढ़ा होगा ब्यापारिक हवाएं इस प्रकार से चलती है ना इस प्रकार से चलती है उत्री गोलार्द में इस प्रकार से चलती है यह इस प्रकार से चलती है तो क्या होता है कि जैसे माल ल और थोड़ी वहत मद्ध किनारे में वारिश करती है और पश्चिम तक जाते इनमें नमी समाप्थ हो जाती है इनमें आदरता नहीं रह जाती है इस करण से महादीपों के पश्चिम में बिल्कुल नियुनतम वर्शा होती है तो एक करण ये भी है कि ब्यापारिक जो पवने महादीपों की पश्चिमी किनारे तक पहुंसती है तब तक इन में आदरता पूरता समाप्त हो जाती है नमी पूरता समाप्त हो जाती है इस कारण से महादीपों की पश्चिमी किनारे पर या फिर वेस्टरन साइड में ये बहुत कम वर्शा करती ह यहाँ पर जो जलवायू पाई जाती है बच्चो शुश्क जलवायू पाई जाती है या फिर मरस्थली जलवायू पाई जाती है जबकि आप पूरवी किनारों में देखेंगे महादीपों के तो यहाँ पर आद्र या फिर मानसूनी जलवायू पाई जाती है बीच में आप तो बीच में भी आदर जलवाई हूँ या फिर अर्द सुष्क जलवाई हूँ पाई जाती है तो आपको एक रीजन ये भी याद रखना है कि पश्चिमी किनारों तक जाते जाते हैं पाउनों में नमी खतम हो जाती है नमी समाप्त हो जाती है इसकारण से यहाँ पर बहुत कम वर्शा होती है तो एक रीजन ये भी है कि मैग्जिमम मरुस्थलों का विकास महादीपों के पश्चिमी किनारों पर होता है तो ये बात आपको याद रखने है ठीक है? चलिए आगे बात करते हैं ये सारे पॉइंट एक रीजन और है कि जो ये महादीपों के पश्चिमी किनारे ही नहीं बच्चों यहाँ पर ठंडी जलदहराएं भी चलती है ठंडी जलदहराएं चलती हैं यहां पर high pressure का छेतर बनता है और पवने opposite direction में move होती है तो एक reason यह भी है कि यहां पर पश्चीमी किनारों पर मरुस्थल देखने को मिलते हैं अब यहां पवने ठंडी हो जाएंगे और ठंडी पवने वर्शन नहीं करती है तो एक reason यह भी होता है कि पश्चीमी किनारों पर मरुस्थलों का विकास होता है तो यह आपको मरुस्थलों का वित्रन भी याद रखना कि कहां कहां पर मरुस्थल बन रहे हैं क्यों बन रहे हैं खास्तों पर civil services के जो exam होते हैं UPSC, PCS जैसे यहाँ पर काफी ज़्यादा important हो जाता है यह वाला particular topic है ना चलिए आँगे बात करते हैं अब ज़रा मरुस्थल देख लेते हैं पूरे विश्व में कौन-कौन से मरुस्थल है फिर एक एक करके हम इनको detail में भी discuss करेंगे चलिए देखिए सबसे पहले यहाँ अमेरिका में आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर पश्चिमी किनारे पर कुछ मरुस्थल देखने को मिलेंगे जैसे ग्रेट बेसिन हैं मोजाव है सोनो रन है चिहुआ हुआन है यह सबसे बड़ा है एक और कौन सा है चिहुआ हुआन चिहुआ हुआन ठीक है एक और डेजर्ट यहाँ पर यह है तो यह तीन-चार मरुस्थल आपको याद रखना है नौर्थ हमेरियका और यूएसे जो है अ अग्जामपल में आ गया इनमें से कौन सा अग्जामपल है या फिर कोस्टल डेजर्ट का एक्जामपल है तो आप आटाकामा को टिक कर सकते है यह पश्चिमी किनारे पर आपको देखने को मिलेगा यहां पर पेरू की थंडी जलदारा भी चलती है और विश्व का सुस्कत मरुसला अभी हम डेटेल आँगे डिसकस करेंगे इसके लबाँ यहां पर आप देखेंगे आपको पेंटागोनिया डेजर्ट देखने को मिलेगा यह थंडा डेजर्ट है यह और देखते हैं हम यहां पर आप देखिए नामिव है और काला हारी है आफरीका में दक्षन और फैलता जा रहा है ठीक है यह आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर आप देखेंगे अरेवियन डेजर्ट है दूसरा सबसे बड़ा जो गरम मरुस्तल है अरेवियन डेजर्ट देखने को मिलेगा यहाँ पर आप देखेंगे ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट बहुत सारे हैं गि गुवी डेजर्ट देखने को मिलेगा मंगोलिया और चाइना में है ये ठंडा मरुस्थल है आपको याद रखना है इसके लब आंतरिक मरुस्थल का भी एक्जामपल है इनमें से कौन सा आंतरिक मरुस्थल का एक्जामपल है आंतरिक मरुस्थल मतलब ऐसे मरुस्थल इंटी एक मरुस्थल के भी एक्जामपल हो जाते हैं, यह सब थंडे मरुस्थल हैं, एक एक करके हम यहाँ पर detail में discuss करते हैं, ठीक है, इसके लवा इरान में आप देखेंगे, दस्ते लूट, दस्ते कावे desert हैं, अभी हम देखेंगे, इसके लवा जो Greenland है, यह भी एक थंडा मरुस हैं, यहाँ पर आप देखेंगे, आर्किटिक डेजर्ट है, और नीचे आपको अंटार्किटिक डेजर्ट देखने को मिलेगा, ठीक है, तो यह पूरे मैं आपको एक एक करके desert समझा दिए, अब मैं थोड़ा सा, जो कुछ-कुछ important हैं, जिनमें जादर detail पूछी जाती है exam exam में, उनको हम एक एक करके हाँ पर detail में भी discuss करते हैं, तो topic को आँगे discuss करने से पहले थोड़ा से मैं आपको update देना चाहूँगा, कि हमारा 2022 का SSC का target batch विल्कुल live है, यदि आप SSC की तयारी कर रहे हैं, फिर SSC से related किसी भी exam को target कर रहे हैं, CGL हो, CPO हो, है ना, तो आप हमा faculty के द्वारा पढ़ाए जाएंगे, link आपको description box में मिल जाएगी, play store से आप application को download कीजिए, वहाँ पर बागी detail आप देख सकते हैं, इसके लावा, यदि आप DSSC, है ना, code याद रखना, DSSC, यदि आप coupon code यूज़ करते हैं, तो आपको additional या फिर extra 500 रोपे का discount मिलेगा, ठी DSSC, ये code है, आपको याद रखना है, ठीके, इसके लावा, यदि आप मुझसे जोगरफी पढ़ना चाहते हैं, individual course में, individual subject पढ़ना चाहते हैं, वर्ल जोगरफी हो या फिर Indian जोगरफी हो, तो root application पर आप individual मुझसे जोगरफी पढ़ जखते हैं, वहाँ पर मेरा foundation batch चल रहा तो वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, यदि माली जी आपको सिर्फ history पढ़ना है, सिर्फ science पढ़ना है, तो ये facility आपको available है, आप individual एक-एक subject भी वहाँ पढ़ सकते हैं, जोगरफी है, arithmetic, advanced का maths है, politics का batch है, science का है, history का है, English का है, सारे subject आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, तो एक वार आप हमारी root application को visit जरूर कीजिए, आँगे हम topic को discuss करते हैं, ठीक है, ये सारे हमने desert देख लिए, अब एक-एक करके हम देखते हैं, सबसे पहले हैं, इनको हम समझ लेते हैं, बच्चो, देखिए, सबसे पहले है, गोवी मरुस्थल, काफी important है, कई वार exam में question प इसका जो part है, वो कहाँ पर है, चीन में, ये देखिए, ये चीन है बच्चो, ये चीन और मंगोलिया की border है, ये है यहाँ पर, तो ये दोनों देशों में फैला हुए, तो सबसे पहले आपको याद रखना है, कि चीन और मंगोलिया दो देशों में ये फैला हुआ है, और ज़्यादा तर हिस्सा इसका चीन में आता है, ठीक है, इसके लजवाँ यहाँ पर इसकी एक विशिश्चता ये है, खास की यहाँ पर बैक्टरिन ऊट पाये चाते हैं, या फिर उट पाये जाना ऐनकी विश्चता क्या होती है? इनमें दो कूबर होती है इस प्रकार से, य इनमें से किस डेजर्ट में बैक्टरिन प्रकार की ऊंट या फिर बैक्टरिन कैमल पाए जाते हैं तो कहां पर जो गोवी मरुस्थल है यहां पर यह पाए जाते हैं आपको याद रखना है ठीक है इसके लावा यह आंतरिक डेजर्ट का भी एक्जामपल है आंतरिक या फिर desert मतलब महादीपों के बिल्कुल बीच में ये पाए जाते हैं ना चलिए आगे बत करते हैं आगे बच्चो तकला माकान मरुस्थल ये कहाँ पर ही ये भी चीन में है आप देखेंगे यहाँ पर हिमालाय रेंज है यहाँ पर हिमालाय रेंज है यहाँ पर हिमालाय रेंज है इ रेन स्फेटो रिजन में इससे थे आपको याल रखना है तकला मकान मरुस्थल मुख्षिता चीन में हैं हिमालय की वरष्टि जायच छेतर में यह पाया जाता है आपको याद रखना है वरष्टि जायच मतलब क्या होता है और यहां तक आते-ए-आते पवनों में आदरता न कई वर यहां से एक और डिविजन कर देते हैं कि रैंसेडो डैजर्ट क्या होते हैं तो आपको याद रखना है टकला मकान जो मरुस्थल है यह वर्ष्टी चाया छेत्र मरुस्थल का एक्जामपल है इसके लावा एक है काराकुम मरुस्थल बच्चों यह कहां पर है तुर्क कुमिनिस्तान, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान है ना यह सब किजिलकुम और कराकुम यह सब मद्दे एशिया में इस्तित हैं आपको याद रखना है कराकुम कहा है तुर्की मिनिस्तान में है ठंडा मरुस्थल है और किजिलकुम कहा है यह तजाकिस्तान में है दोनों ठंड अर्जेंटीना और चिली यहाँ पर देखी यह ब्राजील है सबसे बड़ा देश इसके नीचे आप देखेंगे दूसरा सबसे बड़ा देश है दक्षन अमेरिका कॉंटिनेंट का अर्जेंटीना और यहाँ पर है चिली जहाँ पर दुनिया की सबसे लंबी माउंटेन इस्थित है एंडीज तो यहाँ पर चिली और अर्जेंटीना में इस्थित है पेंटागोनिया मरुस्थल जो की ठंडा मरुस्थल है और काफी शुर्षक मरुस्थल है आपको याद रखना है ठीक है तो कौन-कौन से देख लिए है तकला माकन चीन और मंगोलिया में है तजाकिस्तान में है इसके लाबा पेंटागोनिया दक्षन अमेरिका कॉंटिनेंट में इस्थित है कौन-कौन से देखों में चीली और अर्जेंटीना में तो आपको याद रखना है आँगे बात कर लेते हैं इसके लाबा यह एंडीज की व्रष्टी शाया छेत्र में है आपको पता होगा यहाँ पर यहां पर इस प्रकार से एंडीज परवत है बचो और इसके आप देखेंगे तो पूर में व्रष्टी शाया छेत्र में यह इस जातर है ठीक है आँगे बात करते हैं इसके लाबा भारत की यह अगे कि बात करेंगे बच्चों इंडیا के तो लद्दाख जो है ठीक है लद्दाख जो है बच्चो ये भी एक सीत मरुस्थल का एक्जामपल है ये भी हिमाले के विष्टी चाया छितर में इस्तित है और इस रीजन में बच्चो पूरे भारत की कम वर्षा होती है नियूंतम वर्षा होती है 9.15 cm या फिर बोलें लगवग 9.15 cm वर्षिक वर्षा यहां पर होती है एक्जाम में कॉश्चन आता है कि भारत में नियूंतम वर्षा कहा होती है तो लद्दाख रीजन में ही भारत की नियूंतम वर्षा होती है ये पूरे भारत का सीत मरुस्थल है ठीक है भारत में भी दो मरुस्थल याद रखना एक थार आपको पता ही होगा और एक लद्दाख ये सीत मरुस्थल है और ये गरम मरुस्थल है ठीक है उश्र मरुस्थल है आपको याद रखना है तो लद्दाख मरुस्थल भारत में भारत का सीत मरुस्थल है यहाँ पर नियूंतम वर्शा होती है और हिमालय के बच्चो ये व प्षिवा हुआन यह उत्तर। अमेरिका कॉंटिने हैं इसी मेरिक का इसके लिए नर्थ अमेरिका के सबसे बड़ा मरुस्थल है। इसके लिए के लिए मरुस्थलों के स्रंख्ला देखने को मिलती है। एक है मोजावे Desert, अमेरिका के कैलिफोर्निय राज में स्थित है। यह उत्र अमेरिकां कॉंटिनेंट का गर्म मरूस्तल है। शोनोरन और चलिए आंगे देखते हैं। चली आंगे देखते हैं अब देखिए गरम में अगला सबसे महत्वपूर्ण डेजर्ट जो है बच्चो वो है सहारा आप सभी को पता होगा काफी टाइम सा पढ़ते आ रहे होंगे आधी आप तियारी कर रहे हैं तो करके रेखा पर यह स्थे ते करके रेखा इससे उकर करके तो आफरी का एकमात्र ऐसा कॉंटिनेंट है जिससे तीनों रेखा हो करके गुजरती है ठीक है तो जो सहारा डेजर्ट है बच्चो इससे करके रेखा हो कर गुजरती है आपको पता होना चाहिए और सबसे बड़ा गरम रेग स्थान है होट डेजर्ट है एक्जाम में शुकर सबसे गरम स्थानों में एक आता है वैसे तो वर्तमान में साब है डैथ वैली है अमेरीका का लेकिन ये सेक्ट नमबर का सबसे गरम स्थान है यही पर अलजिरिया देश है उसका एक स्थान है आपको याद रखना इसके लावर यहाँ पर एक जनजाती भी पाई ज बात भी आपको याद रखना है तो इक कालाहारी । यहां से कॉश्चन आता यहाँ पर एक خاص जंजाती रहती है bushman जंजाती का निवास इस्थान कहां पर है तो कालाहारी डेजर्ट में ही बूस्मेन जंजाती निवाश करती है आपको याद रखना है ठीक है यह map में भी आप देख लीजे यह सहरा डेजर्ट मैंने उपर बताया है ठीक है ये देख लिए और इसके लए बच्चो सहारा डیزर्ट जो रेगतंड इसकी एक विशिश्चता भी है यह लगातार अपना विस्तार करते जा रहा है और डक्षण की और यह फैल रहा है कैसा डक्षण की और यह लगातार इस प्रकार से फैलते जा रहा है ठीक है और जहां पर ये फैल रहा है ना बच्चो इस रीजन को बोलते हैं साहेल छेत्र कौन सा छेत्र बोलते हैं साहेल छेत्र एक्जाम में कॉशन आएगा साहेल छेत्र क्या है तो साहेल छेत्र वाई छेत्र है बच्चो आफ्रीका कॉंटिनेंट का जहां पर सहारा मैंना कई वर आपको लेक्चर में बता है कि अरब पैनिसुला विश्यू का सबसे बड़ा पैनिसुला है पैनिसुला के होता है जो तीन ओर से जल से घरा हुआ होता है ठीक है यह अरब प्रायदीप है अरब पैनिसुला है विश्यू का सबसे बड़ा प्रायदीप है और यहा पाई जाती है आपको याद रखना है इसके लाबा यहाँ पर oil petroleum भी बहुत अधिक मात्रा में आपको पता होगा oil exporting country है फिर जो सबसे ज़्यदा oil petroleum का उत्पादक करती है यहाँ पर ही आपको देश देखने को इसके बड़ा गरम मरुस्थल है आपको याद रखना है और यह दो is काफी ज़्यादा मात्रह में पाया जाता है पर खारापन काफी ज़्यादा पाया जाता है इसलिए इसको great salt desert भी कहा जाता है दस्ते कावे desert और एक है दस्ते loot desert इसे यह कहाँ पर यह पूरवी इरान में देखने को मिलेगा दौनों इरान में हैं तो यह आपको याद रखना है दस्ते loot दस्ते कावेर कहाँ पन है यह गरम मरुस्थल के एक्जामपल है इरान में आपको देखने को मिलेंगे ठीक है आगे देखते हैं Australia Australia में भी देखेंगे तो पश्चिमी Australia में या फिर मद्ध पश्चिमी Australia में आपको पूरे बहुत सारे desert देखने को मिलते हैं एक स्रं चार्ण से बच्चो Australia को किया बोला जाता है Australia को 85 भूमी का देख भी कहा जाता है तो ऑसलीय को देखके है उसका reason है बच्चो उसका reason यह है कि यहाँ पर वर्षा बहुत कम होती है खास्तोर पर पश्चिमी ऑस्ट्रिलियम है इस कान से इसे प्यासी भूमी का देश कहा जाता है या फिर ऐसा भी बोल सकते हैं आप डेजर्ट बहुत जाद है और डेजर्ट का विकास भाई होता जानी उन्तम वर्षा होती है तो इस कान से इसको प्यासी भूमी का देश कहा जाता है आपको याद रखना है ठीक है इसके लबब थार हमारे भारत का जो एक मात्र गरम मरुस्थल है थार उसको देख लेते तो यह भारत और पाकिस्तान में फैला हुआ मरुस्थल है बच्चो यह देख लीजिए यह राजिस्थान राज्ज में है मुखेता है यहाँ पर ठीक है तो यहाँ पर भारत और पाकिस्तान में जो सीत मरुस्थल थे इसके लावा जो गरम मरुस्थल थे वो हमने यहाँ पर देख लिए अब देख लिए तर्टीय मरुस्थल हमने चार भागों में इसका डिविजन किया था उसमें से एक था तर्टीय मरुस्थल तो इसको भी देख लेते हैं देखिए तर्टीय मरुस्थ पर और यहाँ पर चिली पेरू की बाउंडरी पर आपको आटाकामा डेजर्ट देखने को मिलेगा बहुत इंपोर्टेंट डेजर्ट है बच्चो यहां से कई वार एक्जाम में कॉश्चन पूछे जाते हैं तो सबसे पहली बाद तो पंदर सोब मीटर की उचाई पर इस्थ कामा डेजर्ट में जहां पर कई सेकड़ों साल से वर्षा नहीं हुई सौ दो सो सालों से वर्षा नहीं हुई तो इसलिए भी यह विश्चो का सुस्कुतम इस्थाल है आपको याद रखना है ठीक है यहां अरीका अरीका नाम का इस्थान है विश्चो का सुस्कुतम नाइट्रेट जो और वरक बनाने की काम आता है, यहाँ पर उसके भंडार भी पाए जाते हैं, तो यहाँ पर जितने भी पॉइंट मैंने बता हैं, most important है, कई वार यहाँ से एक्जाम में question आते हैं, सबसे पहली वाद तो चिली पेरू में इस्थित है, याद रखना important है, सुस चांत महासागर के बिल्कुल किनारे में, यह इस्थित है, और यहाँ पर यह विश्व का सुसकतम इस्थान है, इसके लवाँ यहाँ पर पेरू की जल्दारा चलती है, आपको याद रखना है, पेरू की ठंडी जल्दारा चलती है, मैंने आपको बताय था एक reason, कि आफरिका कॉंटिनेंट में, आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर मैंने map बताया है, यहाँ पर आप देखेंगे, कालाहारी इसके पूरूम में है, और इसके पश्चिम में आपको नामिव डेजर्ट देखने को मिलेगा, तो यह नामिविया में है, विश्व का प्राच यह मरुस्थल का example है, इसमें क्या होता है, कहीं कुछ रीजन में यहाँ पर temperature बहुत कम हो जाता है, तो आपको confuse नहीं होना है, इनको आपको 30 के अंतरगत रखना है, इसके लावा सुस्कुतम मरुस्थल में आपको आटाकामा का नाम याद रखना है, और जो नामिव मरुस् वी विश्व के प्राचींतम मरुस्थल में आता है, तो यह जितने भी मरुस्थल से आपको याद रखना है, इसके लावा धृूबी मरुस्थल बचे तो धृूबी में आपको याद रखना है, अंटार्किटिक और आर्किटिक यह polar desert या फिर धृूबी मरुस्थल का example है, आपको याद रखना है, या फिर कहीं कहीं इनको सीथ मरुस्थल, कई लोग आपको क्या बताएंगे कि दो प्राकार के मरुस्थल होते हैं, एक सीथ और एक ऊश्ण, है ना, तो सीथ में के अंतरकत इनको रख देते हैं, तो आपको याद रखना है, या फिर धृूबी या polar desert के अंतरकत इसको रखते हैं इसके लाबा कई जो greenland है उसको भी आप इसके अंतरकत रख सकते हैं greenland को भी polar desert या फिर धुरूबी रेगिस्तान के अंतरकत आप रख सकते हैं ठीक है तो यह आपको याद करें तो मुख्य तहीं चार प्रकार से हमने division किया था चारों प्रकार ह पाई जाती हैं कौन सी vegetation यहाँ पर पाई जाते हैं तो इनकी वनस्पतियों को क्या बोलते हैं मैंने पहले option देख लेते हैं मरुद विद मीसोफाइट हाइड्रोफाइट यह फिर इन में से कोई नहीं तो बच्चों जो मरुस्थलों में वनस्पतिया पाई जाती है फिर न यहाँ पर गरम ठंडा नहीं बोल रहा है तो इसका answer क्या होगा अंटार्किटिक डेजर्ट विश्व का सबसे बड़ा डेजर्ट और यह कैसा है यह पोलर डेजर्ट है यह फिर ठंडा डेजर्ट है यह फिर सीत भी बोल सकते हैं इसको पोलर भी बोल सकते हैं आपको याद ठीक है गरम पूसते तो किसको टिक करते है सहारा को तो confuse मत होना अगला कोशन देखते हैं वह यह छेतर जिसमें कितनी सेंटीमीटर वर्षा होती है जहाँ पर मरुस्थलों का विकास होता है तो ठीक है तो 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा जहाँ पर बच्चों होती है कब 25 विश्वत रिखा में मकर रिखा में या फिर आर्केटिक महसागर में तो जो विश्वत रिखी छेतर होता बच्चों जो एक्क्योटोरियल रीजन होता है 0-5 डिगरी का छेतर जिसको हम डोल्टरम चेतर भी वोलते हैं तो इस रीजन में कभी भी मरुस्थलों का विकास कभी भी desert देखने को नहीं मिलेंगे अगला question देखेंगे निम्नमैसी किस अक्षान सी छित्र में सरवादिक मरुस्थलों का विकास होता है तो ये भी important question है 10 से 45, 50 से 60, 30 से 40 या फिर 10 से 35 तो इसका सही आंसर होगा 30 से 40 दिगरी या फिर 30 से 35 दिगरी के आसपास आपको सरवादिक मरुस्थल देखने को मिलेंगे अगला question देखेंगे बच्चो आटाकामा मरुस्थल किस छेत्र में इस्तत है आटाकामा डेजर्ट कहां पर located है करक रिखा और मकर रिखा के मद्ध में मकर रिखा और आर्केटिक व्रत के मद्ध में विश्वत रिखा और मकर रिखा के मद्ध में तो इसका अंसर हो जाएग इसके लावा जो 30 मरुस्थल होता है उसका ये एक्जामपल है और विश्व का सबसे सुस्कता मरुस्थल है ये आपको याद रखना है ठीक है चलिए अगला कोशन देखते हैं विश्व का सबसे बड़ा गरम मरुस्थल है ना सबसे बड़ा होट डेजर्ट कौन सा है तो इसक अफरी आफरीका में स्थित है अफरीका कौन्टिनेंट में और लगातार इसका विस्तार हो रहा है दक्षन की वो डिसको हम क्या बोलते हैं साहिल चेत्रय साहिल रीजन बोलते हैं ये सारी डीटिल मैं आपको बहुत अच्छे से बताई थी अगला कुशन देखेंगे इन मे से कौन सा उत्री अमेरिका का मरुस्थल है नौर्थ अमेरिका कॉंटिनेंट का मरुस्थल है आटकामा ये साउथ अमेरिका का है कालाहारी ये आफरीका का है चिहुआ हुआन सही हो जाएगा उत्री अमेरिका कॉंटिनेंट या ही USA का सबसे बड़ा कॉंटिनेंट है जी सही अर्वी तो मैंने आपको बता था अर्वी रेगिस्तान या फिर अरेविन रेगिस्तान है सबसे रेतील है मरुस्थल है यहाँ पर रेगिस्तान काफी जादा है जो अरब प्रायधी पर अरेविन पैनिंस होला है वहाँ पर इसकी location है या फिर उस reason में यह located है आपको याद जो थार डेजर्ट है बच्चो मुख्यता भारत और पाकिस्तान में पाया जाता है इसके लाव भारत का एकमातर गर्म रेगिस्तान है यहां पर सरवादिक जन घनतो पाया जाता है काफी महत्यपूर्ण कॉश्चन है कई वार एक्जाम में यहां से कॉश्चन आता है आपको याद रखना है ठीक है मुख्यता भारत के राजस्थान राज में आपको इसको देखने को मिलेगा अगला देख लेते हैं विश्व का सबसे सुस्कुतम मरुस्थल most important question है कई भी मैंने आपको बताया था अरेवियन गोभी आटाकामा या फिर कालहारी तो इसका अरेवियन गो भी पाए जाते हैं आपको याद रखना है तो यह सारी डीटेल आपको मैंने बताई थी लास्ट कोश्चन देखते हैं बच्चो निम्नमै से किसे 85 भूमी का देश कहा जाता है तो आस्ट्रेलिया को बी आंसर हो जाएगा यहाँ पर पूरी पश्चिमी आस्ट्रेली में मैंने आपको मरुस्थली करना या फिर डेजर्टिफिकेशन की थियोरी भी पढ़ाई है I think आपको इस से रिलेटेड या फिर इस टॉपिक से रिलेटेड है सारे जितने भी डाउट होंगे वो क्लियर हुए होंगे इसके लाब कोई भी डाउट है तो आपको कमेंट में मु तो मुलाकात होगी अगले वहतर लेक्चर में यदि वीडियो लेक्चर आजका पसंद आये तो प्लीज दोस्तों के साथ शेयर करें इसके लाबा वीडियो को लाइक जरू करें जैहिंद धन्यवाद